आपको पता है कि Current Affairs के क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाते हैं और क्यों पूछे जाते हैं वहाँ से, और कौन से ट्रेडिशनल क्वेश्चन वहाँ से बनते हैं? अगर नहीं पता है तो मेरे डेली इस सीरीज़ को ज़रूर देखिएगा। हेलो नमस्ते, माई करछी से कलम तक फैमिली, मैं हूँ रचना और डेली न्यूज़ के इस सीरीज़ में सिर्फ छः मिनट में मैं आपको ना सिर्फ Current Affairs का न्यूज़ कंप्लीट कराती हूँ बल्कि उसके ट्रेडिशनल क्वेश्चंस भी कवर कराती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज यानी कि 26 अप्रैल। 26 अप्रैल को मनाते हैं हम विश्व बौद्धिक संपदा दिवस, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं intellectual property right day. WIPO, W I P O, WIPO विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा इसकी शुरुआत की गई। इसकी शुरुआत कब की गई? ईयर 2000 में शुरू किया गया विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाना। और WIPO की स्थापना कब हुई, ये ट्रेडिशनल क्वेश्चन पूछा जाता है। तो WIPO की स्थापना हुई थी 14 जुलाई 1967 में। 14 जुलाई 1967 में स्थापना हुई WIPO की। अब सवाल ये होता है कि बौद्धिक संपदा है क्या? तो दिमाग की रचनाएं जैसे कोई आविष्कार, कोई साहित्य, कला, डिजाइन, व्यापार में उपयोग किए जाने वाले प्रतीक का नाम, चित्र जो होता है वो बौद्धिक संपदा कहलाता है। कितने तरह के होते हैं बौद्धिक संपदा? चार प्रकार के होते हैं बौद्धिक संपदा: पेटेंट, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट और व्यापार रहस्य। तो फिर भारत में कितने प्रकार के बौद्धिक संपदा अधिकार हैं? भारत में सात प्रकार के बौद्धिक संपदा अधिकार हैं: कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, पेटेंट, भौगोलिक संकेत, पौधों की किस्में, औद्योगिक डिजाइन, सर्कल लेआउट डिजाइन। अब अगला क्वेश्चन कि हाल ही में यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत की रैंक पचपनवीं, पचपन प्रमुख वैश्विक अर्थव्यवस्था में बयालीसवीं रैंक है, यानी कि 42 रैंक पर है भारत अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में। तो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस से रिलेटेड ट्रेडिशनल और नए क्वेश्चन को मिला करके ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज 26 अप्रैल के लिए। और इसके और भी क्वेश्चंस अगर आपके पास होंगे तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन में। ये है नमोपथ या देवका सी फ्रंट के बारे में। अब ये नमोपंथ या देवका सी फ्रंट कहाँ है? ये दमन में है, इसका उद्घाटन किया गया है। पर ये है क्या? तो नमोपथ और देवका सी फ्रंट अपनी तरह का अकेला तटीय सैरगाह है जिससे स्थानीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है। और किस राज्य में है? तो दादर दमन में है, लेकिन दादर नगर हवेली, दमन द्वीप और लक्षद्वीप तीनों के कॉमन जो प्रशासक हैं उनके वो उनका नाम है प्रफुल्ल पटेल। वो उन्होंने यहाँ पर आकर के उद्घाटन किया प्रधानमंत्री के साथ। तो आपको नमोपथ और देवका श्रीफ्रंट याद होना चाहिए। और ये क्या है, कहाँ है, ये लोकेशन तो ज़रूर मैप पे देख लीजिएगा, क्योंकि ये तटीय सैरगाह है, यह अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए है और ये कहाँ पर है? दमन में है। अब हम चलते हैं अगले न्यूज़ में। श्री प्रकाश सिंह बादल का निधन हो गया। कौन थे ये प्रकाश सिंह बादल? तो प्रकाश सिंह बादल पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे। कितनी बार मुख्यमंत्री रहे? ये रहे 1970 से 71, फिर 77 से 80 तक, फिर 97 से 2002 तक और फिर 2007 से 2017 तक पंजाब के चार बार ये मुख्यमंत्री रहे। ये किस पार्टी के थे? इनकी पार्टी थी शिरोमणि अकाली दल। तो प्रकाश सिंह बादल से रिलेटेड ट्रेडिशनल क्वेश्चन जो है वो यही बनते हैं कि कहाँ के मुख्यमंत्री थे, कितनी बार मुख्यमंत्री रहे और किस पार्टी के थे। तो उनका निधन हुआ है आज, इसलिए नरेंद्र मोदी ने इनको अपना सांत्वना दिया है अपने ट्विटर पे। अब चलते हैं अगली न्यूज़ पे। और न्यूज़ सिर्फ न्यूज़ ही नहीं होती, न्यूज़ से जुड़े ट्रेडिशनल क्वेश्चन भी होते हैं, न्यूज़ से जुड़े नए क्वेश्चन भी होते हैं, न्यूज़ से ही ज्योग्राफी के भी क्वेश्चन बनते हैं। अब ये क्या है, सौराष्ट्र तमिल संगमम, ये क्या है? ये एक कार्यक्रम है एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा देने के लिए, और ये सौराष्ट्र के तमिलों को अपनी जड़ों के साथ फिर से जुड़ने का मौका देता है। ये सौराष्ट्र तमिल संगमम गुजरात और तमिलनाडु के बीच संस्कृति और विरासत का उत्सव है। तो अगर आपसे पूछता है कि सौराष्ट्र तमिल संगमम किन किन राज्यों से जुड़ा हुआ है, तो तमिल संगमम सौराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु के बीच का है, और ये संस्कृति और विरासत का उत्सव, उत्सव है, और ये भा-, एक भारत और श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा देने के लिए है। तो 17 अप्रैल से 26 अप्रैल तक सोमनाथ में ये आयोजन किया जा रहा है। सौराष्ट्र तमिल संगमम का आयोजन कहाँ हो रहा है? सोमनाथ में हो रहा है, 17 अप्रैल से 26 अप्रैल तक, यानी कि आज ये खत्म हो गया। अब अगला क्वेश्चन है ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023 कहाँ पे हुआ? अमेरिका के मियामी में हुआ है ग्रीन वर्ल्ड अवार्ड 2023। विद्युत मंत्रालय के अधीन महारत्न कंपनी है power grid corporation of India limited को ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन ने ग्लोबल गोल्ड पुरस्कार दिया है। तो ये पावर ग्रिड के निदेशक कौन है? ये पावर ग्रिड के निदेशक हैं वी के सिंह। और ये पुरस्कार उन्हें क्यों दिया गया इस कंपनी को, इस नवरत्न को? क्योंकि ये पुरस्कार उड़ीसा में कालाहांडी में 10 गांवों में वाटर शेड प्रबंधन सामुदायिक भागीदारी के लिए मिला है और 60 महीनों की ये किसान केंद्रित परियोजना है जिसे अक्टूबर 2019 में शुरू किया गया। तो अक्टूबर 2019 में कालाहांडी उड़ीसा में 10 गांवों में शुरू किया गया एक सामुदायिक भागीदारी का कार्यक्रम है जो कि किसान केंद्रित परियोजना जिसे शुरू किया है पावर ग्रिड ने, विद्युत मंत्रालय के अधीन जो महारत्न है उसने, और उसी को अवार्ड भी मिला है। तो इस तरह से जब भी Daily News का कलेक्शन करिए तो उसमें से सिलेक्शन करके पढ़िए और उसका ट्रेडिशनल क्वेश्चन और नए क्वेश्चन क्या बन सकते हैं दोनों की तैयारी करिए। वैसे मैं रोज़ आपको 6 मिनट में सारी न्यूज़ अपडेट ज़रूर देती हूँ, तो अगर आपको daily free of cost news update लिखना हो तो चैनल के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और नीचे कमेंट जरूर करिए।